बात उन दिनों की है जब Subhash Ghai अपनी फिल्म हीरो को बनाने में बिजी थे और इसके लिए स्टार कास्ट का चयन किया जा रहा था। अपनी फिल्म में हीरोइन के चयन जब वो कर रहे थे तो कई हीरोइन ने से बातचीत की, लेकिन कुछ ना कुछ परेशानी के कारण उन्हें हीरोइन नहीं मिल रही थी। ऐसे में उन्होंने Munmun Sen को अप्रोच किया। फिर क्या हुआ जानेंगे आज के वीडियो में। हेलो नमस्ते दोस्तों, कैसे आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ अपना लाइफ को एंजॉय कर रहा हूँ। मैं हूँ गोविंद और आपका स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल पर जिसका नाम है Bolly Bacchan. Jackie Shroff ने स्वामी दादा में एक छोटी सी भूमिका की थी और उसके बाद उसे Subhash Ghai ने अपनी फिल्म हीरो के लिए लॉन्च करना चाहा एज ए लीड एक्टर, और बाकी कलाकार का चयन हो रहा था। काफ़ी सारी नायिकाओं से बात होने के बाद जाकर वो Munmun Sen के पास गए। उन्होंने जब अपने प्रोजेक्ट के बारे में Munmun Sen को बताया और उनसे इस प्रोजेक्ट में काम करने को कहा तो Munmun Sen ने झट से ये सवाल कर दिया कि Jackie Shroff कौन है। क्योंकि उस वक्त Munmun Sen सिर्फ बांग्ला फिल्मों में ही काम कर रही थी और वो एक बहुत ही बोल्ड अभिनेत्री थी। वो पर्दे पर बोल्ड सीन देने में जरा भी परहेज नहीं करती थी। ऐसे में Subhash Ghai चाह रहे थे कि हीरो हीरोइन दोनों को ही लॉन्च किया जाए, लेकिन जब Munmun Sen ने ये पूछा कि Jackie Shroff कौन है तो Subhash Ghai को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने Munmun Sen को अपनी फिल्म से ड्रॉप करने का मन बनाया और फिर Meenakshi Sheshadri को अपनी फिल्म में ले लिया। कुछ दिनों बाद जब ये फिल्म बहुत बड़ी हिट हुई तो Munmun Sen को बहुत पछतावा हुआ। उनको ऐसा लगा कि उन्होंने इस फिल्म में साइन ना करके बहुत बड़ी गलती की। जाहिर सी बात है, जिस फिल्म को अगर कोई ना बोल दे और बाद में वो हिट हो जाए तो पछतावा तो हो गई। इसके बाद जब Rajan Sippy अंदर बाहर के डायरेक्शन के लिए जब Munmun Sen के पास गए और उनसे कहा कि आपको इस फिल्म में काम करना है, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, तो Munmun Sen ने बाकी एक्टर्स के बारे में पूछा तो Rajan Sippy ने कहा कि इस फिल्म में Jackie Shroff और Anil Kapoor हैं और आपको Jackie Shroff के अपोजिट में रहना है। अब चूंकि Munmun Sen जान चुकी थी कि Jackie Shroff कौन है, उन्होंने तुरंत फिल्म को लपक लिया और इस तरह से अंदर बाहर Munmun Sen की पहली हिंदी फिल्म बन गई। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करें और कोई कमेंट करना चाहें Munmun Sen के बारे में तो आपके कमेंट का हमें इंतजार रहेगा। और इसी तरह के बेहतरीन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद।